Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे प्लानिंग, उसके स्टेप्स और limitation के बारे में। तो प्लानिंग तो आप जानते हैं ये फ्यूचरिस्टिक प्रोसेस होता है। कोई भी काम करने से पहले हम उसको प्लान करते हैं, ठीक है। ये तो आप डेली लाइफ में भी करते हो। तो management में प्लानिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि management में कुछ भी काम होता है तो पहले उसकी प्लानिंग की जाती है, फिर उसके हिसाब से वर्क किया जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा बहुत सारा पैसा, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं उस काम को करने के लिए। अगर वो हल्का सा भी ख़राब हुआ तो हमारा सैलरी तो जाता ही जाता है और हमारा टाइम भी वेस्ट होता है। इसीलिए कंपनी प्लानिंग ज़रूर करती है कोई भी काम करने से पहले। तो स्टार्ट करते हैं set steps involve in planning process. कौन कौन से स्टेप्स होते हैं जो कि हम प्लानिंग में करते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी हम स्टेप या फिर प्रोसीजर पढ़ते हैं तो वो उसी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होना चाहिए। जिस ऑर्डर में आप पढ़े हैं उसी ऑर्डर में आप एग्ज़ाम में भी लिख के आएंगे। आप उसको ऊपर नीचे एक भी करेंगे ना तो आपका मार्क्स पूरा कट जाएगा, ठीक है। तो स्टेप्स हो गया, प्लानिंग हो गया, जैसे आपको पढ़ाया जा रहा है वैसे आप याद करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Setting clear, specific and measurable objective for every department of the organisation. मतलब सबसे पहले प्लानिंग में क्या होता है कि आप सेट करिए स्पेसिफिक और मेजरेबल ऑब्जेक्टिव। मतलब हर एक डिपार्टमेंट को क्या काम करना है, क्या उसका ऑब्जेक्टिव है, उसको क्लियरली बताइए। अगर ऑर्गेनाइजेशन को, हर एक डिपार्टमेंट को क्लियर रहेगा उसके काम के बारे में, तो उस काम को ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे और ज़्यादा स्पीड से कर पाएंगे। वो कंफ्यूज नहीं रहेंगे कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। इसीलिए प्लानिंग में सबसे पहला काम करते हैं हम लोग, क्लियरली उनको बता देते हैं कब क्या कैसे करना है और पूरा मेज़र करके उनको बता देते हैं कि हाँ आपको इतना दिन में ये चीज़ इतना करना है। तो सबसे पहला हमारा हो गया setting clear, specific and measurable objective. Second है developing premises. It reflect the assumption about future that manager is required to meet. Developing premises का मतलब क्या हुआ कि हर एक मैनेजर को कुछ ना कुछ एजम्पशंस लेके चलना चाहिए। एजम्पशंस का मतलब क्या हो गया, उसको कुछ चीज़ें मान लेनी चाहिए। हो सकता है उसका प्लान ना काम करे तो फिर वो क्या करेगा, plan A, plan B, plan C. ऐसा नहीं कि अब एक प्लान फेल हो गया तो बैठे हुए हैं कि अरे अब तो हम काम ही नहीं कर सकते। तो कुछ एजम्पशंस आपके पास होने चाहिए। तो यही बता रहा है डेवलपिंग प्रीमाइसेस में कि प्लानिंग में जब भी कोई मैनेजर कोई भी प्लानिंग करता है तो कुछ एजम्पशंस लेके प्लानिंग करता है, ताकि अगर कुछ गड़बड़ी हो जाए फ्यूचर में, क्योंकि आपको पता है बिजनेस एक डायनामिक इन्वायरमेंट होता है। क्यों? क्योंकि ये हमेशा चेंज होता रहता है। कभी गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया, गवर्नमेंट ने कोई नया रूल ला के रख दिया, तो आप सोचोगे कि मेरा प्लान फेल हो गया, मगर नहीं, आपको इस तरीके से प्लानिंग करनी होती है कि आपको एक प्लान अगर गड़बड़ भी हो जाए तो आप उस नया प्लान बना के उस चीज़ को एग्जीक्यूट कर सको। तो इसी को बोलते हैं डेवलपिंग प्रीमाइसेस। यहाँ पे एजम्पशंस हम रखते हैं कि इसके अलावा भी हम क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट है identifying alternative course of action through which the goal can be achieve. अब इसमें वही चीज़ है कि आप एक काम करने के तीन चार तरीके अपने पास पहले से रखिए, इसी को बोलते हैं अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन। तो अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन रहेगा, अगर आपके पास दस प्लान रहेंगे तब उसमें से आप देखोगे कौन सा आपके लिए बेस्ट है। तो इसीलिए identify alternative course of action में हम ये समझते हैं कि मैनेजर को ढेर सारे साइड में प्लान्स रखे रहने चाहिए ताकि वो आ, जो बेस्ट प्लान है उसको चूज़ करे। Evaluating alternative, every pros and cons of each plan is analyse. अब देखिए इसमें इवेल्युएटिंग अल्टरनेटिव में क्या होता है, जितने भी प्लान्स हमारे पास हैं उसमें से हर एक प्लान्स के प्रोस और कॉन्स होते हैं, उससे कुछ फ़ायदे और नुकसान होते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, सारे फ़ायदे और नुकसान को एनालाइज करते हैं, जो हमारे करंट सिचुएशन के हिसाब से सही बैठते हैं उस प्लान को हम लगाते हैं। तो कभी भी कोई मैनेजर एक प्लान लेके नहीं चलता, वो मल्टीपल प्लान्स लेके चलता है। हर एक प्लान्स के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, तो प्रोज एंड कॉन्स और अकॉर्डिंग टू सिचुएशन उस प्लान को एग्जीक्यूट किया जाता है। तो मैनेजर इस तरीके से काम करते हैं। तो ये पॉइंट हो गया इवेल्युएटिंग अल्टरनेटिव्स। नेक्स्ट हो गया implement the plan which is the implement the plan which with the help of strategy. अब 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 आपने जो भी अल्टरनेटिव प्लान एनालाइज किया है कि इस सिचुएशन में ये प्लान काम करेगा, उसको आप इम्प्लीमेंट कर दीजिए। ठीक है, तो आपके पास जो भी स्ट्रैटेजी है, आपने जो भी स्ट्रैटेजी बना के रखे हैं, आप उस स्ट्रैटेजी को इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करिए। नेक्स्ट क्या है, follow up action to ensure that the desire objective are achieve effectively and efficiently. अब फॉलो अप एक्शन में क्या होता है, उसका फॉलो अप लेना, बार बार उसको देखना कि जिस तरीके से आपने प्लान किया है उस तरीके से वो पूरा हो रहा है कि नहीं, जो आपकी जो आपने सोचा था उस तरीके से वो चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर नहीं चल रहा है तो उसको फिर से सही करना, इसी को कहते हैं फॉलो अप लेना, फॉलो अप एक्शन। तो प्लान का फॉलो अप लेना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो प्लान गलत डायरेक्शन में निकल जाता है। तो ये हो गया हमारा स्टेप्स। अब बात करेंगे हम लोग लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, कि प्लानिंग की कमियां क्या होती हैं। हम प्लानिंग को तो बहुत अच्छा मानते हैं कि हाँ प्लानिंग करना चाहिए, लेकिन आप जानते हो ना हर एक चीज़ का कुछ फ़ायदा होता है, कुछ नुकसान होता है, सब चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। उसी तरीके से प्लानिंग के भी कुछ लिमिटेशंस होते हैं। ठीक है, तो limitation के बारे में पढ़ेंगे। Planning does not guarantee success because the environment of a business is uncertain. बहुत सारे बिजनेसमैन होते हैं, बहुत प्लानिंग करते हैं, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि जो बिजनेस एनवायरनमेंट है वो बड़ा अनसर्टेन है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। ठीक है, मान लीजिए आपने बहुत अच्छा प्लान किया, गवर्नमेंट ने वो गुड्स में आ, क्या बोलते हैं उसको उस स्टेट में ही बंद कर दिया, तो आप क्या कर सकते हो। आपके गुड्स में बहुत सारा टैक्स लगा दिया गया, अब गुड्स महँगा हो गया, लोग खरीद नहीं रहे, आप क्या कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि अनसर्टेन होती हैं और आपके बिजनेस में आपको नुकसान पहुँचा देती हैं, तो वहाँ पे प्लानिंग ख़राब हो जाता है। Planning is a time consuming process because it take times and evaluate everything. क्योंकि यहाँ पे प्लानिंग जो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है, क्योंकि यहाँ पे हमें एक एक चीज़ पे ध्यान देना होता है, एक एक चीज़ की एवेल्युएशन करना होता है, एवेल्युएशन करना पड़ता है कि क्या, क्या चीज़ हमारे बिजनेस में सही है, क्या चीज़ सही नहीं है। इसीलिए प्लानिंग को हम टाइम कंज्यूमिंग भी कहते हैं। Planning involve huge cost in terms of money because we have to pay to our employee for that. अब अगर कोई एम्प्लॉई अगर आपने रखा है, अगर आप वो बैठ के लिए प्लानिंग कर रहा है, तो ऐसा तो है नहीं उसको बोलोगे ऐसा है प्लानिंग हो जाएगा, जब चीज़ें सही हो जाएँगी तो आपको सैलरी देंगे, ऐसा तो होता नहीं है। एम्प्लॉई जिस भी दिन आपके यहाँ आया, आप काम कराओ चाहे मत करो, आपको सैलरी देनी पड़ती है। तो इसीलिए प्लानिंग में आपका कॉस्ट बहुत इन्वॉल्व होता है। अगर वो प्लानिंग फेल हो गया तो मैनेजर की उतने महीने की सैलरी ख़राब हो गई आपकी। तो इसीलिए प्लानिंग में, प्लानिंग को कॉस्टली भी कहा गया। ये सारे फर्म के बस की बात नहीं होती है, छोटे मोटे फर्म प्लानिंग नहीं करते हैं, वो जैसे काम है वैसे चल रहा है चलने देते हैं, क्योंकि उनको पता है कि वो प्लानिंग के लिए इतना कॉस्ट वो भर नहीं सकते। क्लियर है? Planning reduce the creativity because if the plan is implemented no one is the no one is then permitted to act on their own. अब प्लानिंग की वजह से क्रिएटिविटी लोगों में ख़त्म हो जाती है। क्यों? अब जैसे आपके ग्रुप में दस लोग हैं, आप आपके ग्रुप के मैनेजर ने एक प्लान बना दिया, अब सब लोग उस तरीके से प्लान कर, प्लान तरीके से काम कर रहे हैं। अब उसमें से दो तीन बंदे बड़े क्रिएटिव हैं, उनके पास और अच्छा प्लान है, लेकिन उनके कोई प्लान पे ध्यान नहीं देगा ना। क्यों? क्योंकि सारे सात लोग तो मेजॉरिटी जो है वो जा रही है एक डायरेक्शन में, तो उन तीन पे कोई ध्यान देने वाला नहीं है, तो वो तीन भी बेचारे वो क्या करेंगे, उसी डायरेक्शन में जाना शुरू कर देंगे। तो इसीलिए हम कहते हैं जब प्लानिंग होती है तो उस कंडीशन पे जो क्रिएटिविटी है वो लोगों की ख़त्म हो जाती है, क्योंकि प्लानिंग तो टॉप लेवल management कर रहा है और क्रिएटिविटी जो है जो हमारे नीचे लेवल के management में है। ठीक है। Planning may not work in dynamic environment because everything can not be plan. अब प्लान, अब प्लानिंग क्या कह रहा है, प्लानिंग डायनामिक एनवायरनमेंट में वर्क नहीं करता। क्यों? क्योंकि देखिए अब समय समय पे जब चीज़ें चेंज हो रही हैं, जब समय समय पे चीज़ें चेंज हो रही हैं तो उस कंडीशन पे आप ये नहीं कर सकते ना कि हमेशा नया नया प्लान बना सको। तो अगर डायनामिक इन्वायरमेंट है, कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं मार्केट में जो बहुत ज़्यादा डायनामिक होते हैं, तो उस कंडीशन पे आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत डायनामिक एनवायरनमेंट है, तो आपका प्लान फेल होना ही होना है।
Planning leads to rigidity because we can not change it according to our choice. तो प्लान बनाते हैं तो चीज़ें रिजिड हो जाती हैं और हम अपने हिसाब से उसमें चेंजेस नहीं कर सकते। तो ये हो गए हमारे लिमिटेशंस ऑफ प्लान। आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, नोट्स बना लीजिए, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बता दीजिएगा, उसके बारे में फिर से आपको वीडियो बना दिया जाएगा। Thank you.